स्वामी ओमानंद जी लिखते हैं कि प्रातःकाल चार बजे के पीछे सोने वाला मनुष्य कभी ब्रह्मचारी नहीं हो रह सकता, क्योंकि स्वप्न दोष वगैरह इसी समय होते हैं। यदि उसके अंदर वीर्य की रक्षा नहीं होगी तो वह ब्रह्मचारी कैसे हो सकता है?
नमस्ते दोस्तों, आज हम बहुत ही महत्वपूर्ण जो पुस्तक है ब्रह्मचर्य की। ब्रह्मचर्य की वैसे तो बहुत सी पुस्तकें, ब्रह्मचर्य जीवन है, विद्यार्थी दिनचर्या, ब्रह्मचर्य संदेश, ब्रह्मचर्य गौरव और ब्रह्मचर्य के साधन, बहुत सी पुस्तकें हैं। लेकिन सबसे ज़्यादा हमारे पास जो ऑर्डर आते हैं, सबसे ज़्यादा डिमांड में जो बुक है वो है ब्रह्मचर्य के साधन। इस पुस्तक को स्वामी ओमानंद जी ने लिखा है। स्वामी ओमानंद जी ने इस पुस्तक के अंदर ब्रह्मचर्य के साधनों के बारे में बात कर रखी है, बहुत ही महत्वपूर्ण विषय में। यहाँ पर कहेंगे स्टेप टू स्टेप उन्होंने बताया है कि जो ग्यारह ब्रह्मचर्य के साधन हैं उनमें उनको कैसे अप्लाई करें, कैसे क्या उनको अपनाएं, उनके अपनाने से कैसे हमें फ़ायदा होगा। वैज्ञानिक महत्व की बात की है यहाँ पे। तो आज हम ब्रह्मचर्य के साधन जो ग्रंथ है उसको कंप्लीट आपके सामने रखेंगे। जो ब्रह्मचर्य के साधन पुस्तक में सबसे पहला साधन है प्रातः जागरण, मतलब सुबह जल्दी उठना। इसको हम पढ़ते हैं क्या लिखा है। ब्रह्मचारी हो अथवा गृहस्थ, यहाँ पे कह रहे हैं कि ब्रह्मचारी हो या गृहस्थ, गृहस्थ मतलब जो घर मतलब शादीशुदा है, जो भी जीवन में उन्नति करना चाहता है उसे सबसे पूर्व प्रातः उठने का ही अभ्यास करना चाहिए। इसको सबसे पहले जल्दी उठना चाहिए। कहते भी तो हैं, जो देर तक सोता है उसको मतलब बहुत से रोग जकड़ लेते हैं, जो जल्दी उठता है उसको उसके शरीर से रोग भाग जाते हैं। मनु महाराज ने प्रातःकाल ब्रह्ममुहूर्त में उठकर आवश्यक कर्तव्य कर्म करने का इस प्रकार विधान किया है। ब्रह्मो मूर्ते बुद्धेत धर्मार्थो चानुचिंतनेत काय क्लेशाश्च तनुमालन वे तथार्थ में उच्च। इसका हाँ हिंदी अनुवाद होगा, जैसे मनुस्मृति का श्लोक है, ये यहाँ पे लिखा है। ब्रह्ममुहूर्त में उठकर धर्म और अर्थ का चिंतन करना चाहिए। अपने शरीर के क्लेशों और उनके कारणों पर विचार करना चाहिए। जो क्लेश है, पंच क्लेश होते हैं, वहाँ पे कह रहे हैं। और वेद के तत्वों को या तत्वों का अध्ययन करना चाहिए। एक अन्य स्थान पर भी ऐसा लिखा है कि आयु की रक्षा के लिए ब्रह्ममुहूर्त में उठें और शरीर की चिंताओं को छोड़कर शौच स्नान आदि करके स्वस्थित होकर ईश्वर का ध्यान आदि नित्य कर्मों को करें। प्रातःकाल उठने से मनुष्य स्वस्थ रहता है, उसके, उसको रोग नहीं होते, अतः निरोग शरीर अधिक वर्षों तक कार्य कर सकता है। प्रातःकाल उठने से असंख्य लाभ शास्त्रकारों ने बताए हैं। गोविल गृहसूत्र में भी इस प्रकार का विधान है कि प्रतिदिन रात्रि के चौथे पहर में जाग महर्षि दयानंद जी भी इस विषय में संस्कार विधि में लिखते हैं। संस्कार विधि का ऐसा ग्रंथ है, इसमें सोलह जो हमारे ब्रह्म संस्कार होते हैं हिंदू धर्म में, उन पे बात कर रखी है। जैसे ये है वो ग्रंथ महर्षि दयानंद जी ने लिखा है, ये सोलह संस्कारों पे इसके अंदर बात कर रखी है। ये भी बहुत ही अच्छी पुस्तक आप पढ़िए, ब्रह्मचर्य के बारे में बहुत अच्छा लिखा है इसके अंदर। तो यहाँ पे कहते हैं, सदा स्त्री पुरुष दस बजे शयन और रात्रि के पिछले पहर वह चार बजे उठ के प्रथम हृदय में परमेश्वर का चिंतन करके धर्म अर्थ का विचार करना और धर्म अर्थ के अनुष्ठान व उद्योग करने में यदि कभी पीड़ा भी हो तथापि धर्मयुक्त काम न छोड़ना चाहिए, किंतु सदा निरंतर उद्योग करके व्यवहारिक और पारमार्थिक कर्तव्य कर्म की सिद्धि के लिए ईश्वर उपासना भी करनी ही चाहिए कि जिस परमेश्वर की कृपा दृष्टि और सहाय में महाकठिन कार्य भी सुगमता मतलब आसानी से सिद्ध हो सके। संस्कार विधि गृह आश्रम प्रकरण, जो गृहस्थ आश्रम है ना, जो उसमें बताया गया है ये। इसलिए प्रातः उठते ही सर्वप्रथम निम्न मंत्रों से ईश्वर की प्रार्थना। दोस्तों मंत्र सुबह उठ के पढ़नी चाहिए, जैसे ओम प्रातः अग्नि प्रातः इंद्रम हवामहे प्रातः मित्र वरुणा प्रातः रश्मिना, ऐसे पूरे श्लोक हैं, इनको पढ़ना चाहिए। आगे लिखते हैं, इन मंत्रों का अर्थ विचारपूर्वक जप करने से अधिक लाभ होता है। इनका अर्थ महर्षि दयानंद कृत संस्कार विधि के गृह आश्रम प्रकरण में देख लें। बहुत प्राचीन काल से अथवा यूं कहिए आदि सृष्टि से प्रातः ब्रह्ममुहूर्त में उठने का विधान है। वाल्मीकि रामायण इसमें प्रमाण है। जो वाल्मीकि रामायण का एक प्रमाण है यहाँ पे जो स्वामी ओमानंद जी ने इसमें बताया है, तो वो प्रमाण क्या है? वाल्मीकि रामायण अयोध्या कांड षष्ठ सर्ग संसर्ग संसर्ग होते हैं उसके अंदर रामायण के अंदर, जैसे अध्याय होते हैं ऐसे इसके संसर्ग बोलते हैं। राम और सीता इन दोनों के बीच का दृष्टांत है। जब पहर रात शेष रही तब वे उठे और नौकर चाकरों को सारे भवन का साफ कर सजाने की आज्ञा दी। देखिए रात्रि के शेष पहर में, जैसे
रात्रि के पश्चिम आयाम व चौथे पहर का नाम ब्रह्ममुहूर्त है। शास्त्रकारों ने इसी समय को अमृत वेला व देव वेला भी कहा है। यह ब्रह्म का अर्थात देव देवता, देवों के देव महादेव, जिसका मुख्य और निज नाम ओम है, के स्मरण करने का श्रेष्ठ समय है। देव विद्वान लोगों इस मुहूर्त में ब्रह्म की भक्ति व भजन में रत रहते हैं।
और उस समय प्रेम में प्रभु अपने बच्चे श्रद्धालु भक्तों पर आनंद अमृत की वर्षा करते हैं। सभी मनुष्य पर्याप्त समय सुसुप्ति अर्थात गहरी निद्रा में सब संसारिक वासनाओं से सर्वथा दूर रहते हैं, क्योंकि इसमें दोस्तों जो त्रिदोष हैं, जिसमें त्रिदोष यहाँ वात पित्त कफ ये भी शांत रहते हैं। और बात करें तो त्रिगुण, जो हमारी प्रकृति त्रिगुणात्मक है, रजतम सत, तो इसमें सत प्रधानता रहेगी। इसमें चित्त की सब रीतियाँ उस समय निरुद्ध अवस्था में रहती हैं। इसी कारण हमारा आत्मा अपने स्वरूप में प्रतिष्ठित होने से सर्वथा शांत होता है। प्रकृति भी सर्वथा शांत होती है, अथवा यूँ कहिए उस समय सर्वत्र सुंदरता, सौम्यता, प्रसन्नता और शांति का साम्राज्य होता है। ऐसा प्रतीत होता है कि देव पूजा अर्थात ईश्वर स्तुति, प्रार्थना, उपासना आदि शुभ कार्यों के लिए ही ईश्वर ने इस उत्तम समय की रचना की है। इस समय स्वभाव में या कहीं पापी से पापी मनुष्य का भी ईश्वर भक्ति आदि शुभ कार्यों में मन लग जाता है। असुरों में भी इस समय आसुरी वृत्ति का लोप हो जाता है। लोप मतलब वो मिट जाती है, गायब हो जाती है। राक्षसों में भी देवता बनने की प्रवृत्ति जागृत उठती है। जागृत मतलब जागना। इसलिए पशु, पक्षी आदि सभी प्राणी स्वभाव से प्रातः ही उठ जाते हैं। नवजात बालक भी स्वयमेव प्रातः उठकर हमें यह शिक्षा देता है कि प्रभु का वह पवित्र समय प्रमाद में पड़कर सोने का नहीं। हम यह भी नहीं देखते कि पक्षीगण पेड़ों की शाखाओं पर अपने पंख फैलाकर प्रतिदिन अपने प्रियतम प्रभु के प्रेम में गदगद होकर कितने मधुर स्वर से गीत गाते हैं। आगे लिखते हैं, इससे हमें यह शिक्षा मिलती है कि रात दिन के 24 घंटे में से केवल एक बार आने वाला यह प्रातःकाल का सर्वोत्तम समय ब्रह्म वंदना के लिए ही आता है। देव, देव मतलब विद्वान, देव कहते हैं देवता, तो विद्वानों को कहते हैं। यहाँ पे लोग एकाग्रचित होकर इस समय प्रभु के आनंद अमृत का पान करते हैं। इस भाव को एक कवि ने अपने शब्दों में लिखा है, इस प्रकार कहा है। भोर भयो पक्षीगण बोले, उठ जन प्रभु गुण गायो रे, लखो प्रभात प्रकृति की शोभा बार बार हर्षाओ रे। प्रातःकाल की संध्या जब तक नक्षत्र आकाश में रहें विधि पूर्वक करें, और जब तक सूर्य का दर्शन न हो गायत्री का अभ्यास जप करता रहे।
सूर्योदय से पूर्व ईश्वर का ध्यान करना चाहिए। महाभाष्य का न लोकतायम सूत्र आया वाक्य भी उपयुक्त कथन की पुष्टि करता है। सभी शास्त्रों में ऋषि महर्षि लोगों का यही एक मत है कि ब्रह्म मुहूर्त में बढ़कर ईश्वर भक्ति के लिए अन्य पवित्र समय नहीं है। इसलिए मनु महाराज भी लिखते हैं, प्रातःकाल की संध्या को गायत्री का जप करना या फिर सूर्य दर्शन होने तक स्थित होकर और सायकाल की संध्या को नक्षत्र दर्शन ठीक ठीक होने से बैठकर करें। इसलिए प्राचीन काल में सभी भारतवासी इस पवित्र ब्रह्म मुहूर्त में ईश्वर चिंतन, ब्रह्मचर्चना, योगाभ्यास ही करते थे। इस अमृत वेला का सदुपयोग करने के कारण ही प्राचीन ऋषि महर्षि अमरपद मोक्ष को प्राप्ति करते थे। इसलिए आज तक उनके यश और कीर्ति के गीत गाए जाते हैं, जो प्रतिदिन बहुत प्रातः उठकर श्रद्धापूर्वक ईश्वर को याद करेगा, वह देव मार्ग का पथिक बनकर मोक्ष पद को पाएगा। देखिए दोस्तों, वैसे तो योग दर्शन का एट एलिमेंट्स ऑफ योग है, जो अष्टांग योग, यम नियम आसन प्राणायाम प्रत्याहार धारणा ध्यान समाधि, वो भी मोक्ष मार्ग के लिए सही है। लेकिन यहाँ पे भी मोक्ष के लिए इस विषय बार बार इसलिए आया है क्योंकि मानव जीवन का कहें या हमारी आत्मा का अंतिम लक्ष्य है। क्योंकि ब्रह्म मुहूर्त का समय इतना अच्छा होता है कि इस समय यम नियमों की स्वयं सिद्धि होती है। देखिए आगे बात आई गई है, परस्पर का व्यवहार न होने से हिंसा करने या असत्य बोलने का अवसर ही नहीं आता। स्वभाव से अहिंसा और सत्य का प्रसार होता है। चोर भी अपनी चोरी से निवृत्त होकर इससे पूर्व ही अपने स्थान पर चले जाते हैं। कामी पुरुष भी इस रात्रि के इस पहर में बहुत देर से सोने के कारण इस समय आलस्य प्रमाद में पड़े सोते हुए मक्खी मच्छर मारते रहते हैं। अहिंसा, सत्य, अस्तेय, ब्रह्मचर्य आदि यम, तो ये यम होते हैं, जैसे पांच यम हैं। अहिंसा, सत्य, अस्तेय, अपरिग्रह, ब्रह्मचर्य। कि जो अहिंसा का मतलब यहाँ पे कि मन वचन कर्म से किसी जीव या प्राणी को नुकसान नहीं पहुंचाना। सत्य मन वचन कर्म से सत्य बोलना, अस्तेय चोरी न करना, ब्रह्मचर्य आप इसके बारे में जान ही रहे हैं, अपरिग्रह ज़्यादा वस्तुओं का संग्रह न करना। यम नियमों का स्वयं वातावरण होने के या होने से ये योगाभ्यास ईश्वर भक्ति का सर्वोत्तम समय है। किसी कवि ने ठीक ही कहा है, अमृत वेला जाग पवित्र होकर आसम से जमा, ईश्वर के गुण धारण करके समीप में दिन दिन होता जा। राष्ट्रपिता गांधी, गांधी को राष्ट्रपिता कहा गया है यहाँ पे। राष्ट्रपिता गांधी का जो प्यारा भजन है उसमें भी इसी प्रकार के भाव हैं। उठ जाग मुसाफिर बोर भई, अब रैन कहाँ जो सोवत है, जो जागत है सो पावत है, जो सोवत है वो खोवत है। हमारे प्राचीन पुरुष प्रातःकाल उठने के महत्व को पुण्यता समझते थे और सभी ब्रह्ममुहूर्त में उठने के पूर्व अभ्यासी थे। वे मनु जी के आदेशानुसार इस समय में शौच, दातुन, स्नान, व्यायाम, वायु सेवन आदि नित्य कर्मों के द्वारा इस शरीर को इतना सुंदर, सुदृढ़, स्वस्थ बना लेते थे कि काया के क्लेश अर्थात शारीरिक रोग और उनके कारण स्वयं समूल नष्ट हो जाते। समूल मतलब सभी। आयुभर रोग उनके छूते तक न थे। इसलिए अतिरिक्त वेदों के तत्वों के अध्ययन, प्राणायाम, योगाभ्यास और ईश्वर चिंतन के द्वारा मानसिक और आत्मिक काम क्रोध आदि शत्रुओं का भस्मात कर डालते थे। आज हम अपने ऋषि महर्षियों के मार्ग को छोड़कर सर्वथा उल्टे चल रहे हैं। हमारे सब दुखों का यही कारण है। यह जानते हुए भी कि जो लोग सोए पड़े रहते हैं वे आलसी, रोगी, अल्पायु, हठी, दरिद्री, दुराचारी, विषयी तथा अनेक दुर्गुणों के भंडार होते हैं। उनके स्वास्थ्य और सदाचार का तो दिवाला ही निकल जाता है। प्रातःकाल का यह पवित्र समय जिसका वायु अत्यंत शुद्ध और संजीवनी शक्ति से भरा हुआ होता है, हम उससे कुछ भी लाभ न उठाकर खटिया में पड़े पड़े यूँ ही खो देते हैं और अपने पुरुषाओं को लजाते हैं, क्योंकि प्रातःकाल उठने वाले स्त्री पुरुष पूर्ण स्वस्थ, भाग्यवान और बुद्धिमान होते हैं। किंतु आजकल अंग्रेजी में पढ़े लिखे बाबू और स्कूल कॉलेज के विद्यार्थी इससे सर्वथा विपरीत करते हैं। देर से सोना और देर से उठना अपना धर्म समझते हैं। रात्रि को देर तक व्यर्थ ही गप सप मारते और सिनेमा नाच आदि देखते रहते हैं। ये सच्चाई है दोस्तों। और परीक्षा के दिनों में पढ़ने के लिए देर तक जागते रहते हैं और फिर सूर्योदय के बहुत पीछे तक सोए पड़े रहते हैं, क्योंकि देर से सोने वाला और देर से उठने वाला मनुष्य कभी भी बुद्धिमान, स्वस्थ, ब्रह्मचारी और भाग्यवान नहीं हो सकता। वेद भगवान ने कितना अच्छा कहा है कि जो सूर्य उदय के पश्चात अथवा दिन में सोता है उसे सोने वाले के तेज का उदय होता हुआ सूर्य हर लेता है, जिसे अपनी शत्रुओं के तेज को एक तेजस्वी पुरुष ले लेता है। आगे लिखा है, तेज का वर्चस्व उस शक्ति का गुण का नाम है जिस जिसके कारण मनुष्य सब प्रकार की उन्नति करता है। तेज तत्वों का स्वभाव ही आगे बढ़ता है। हम थोड़े से आलस्य के कारण केवल प्रातःकाल न उठकर उन्नति के मूल तत्व को खोकर सर्वथा तेजहीन हो रहे हैं।
कितने दुख और मूर्खता की बात है कि प्रातःकाल का समय दिन का मूल व बाल्यावस्था है। जैसे बाल्यावस्था में अच्छे व बुरे व्यक्ति या कहीं अच्छे से व बुरे जैसे भी संस्कार डाल दिए जाते हैं, उनका प्रभाव मन पर्यंत रहता है। आगे लिखते हैं, संस्कारों की छाप अटल और असीमित है, जो प्रातःकाल के अमूल्य अमृत वेला को नष्ट कर देता है, उसका संपूर्ण दिन ही नष्ट हो जाता है। जैसे प्रातःकाल बीतेगा वैसे ही संपूर्ण दिन की गति होगी। आंग्ल भाषा, अंग्रेजी भाषा की कहावत है, well begun is half done. प्रातःकाल का पिछड़ा हुआ मनुष्य सायंकाल तक पिछड़ा ही रहता है, उसकी दिनचर्या सब बिगड़ जाती है, उसका कोई काम समय पर नहीं होता, वह अपने सुधार के लिए प्रतिदिन आने वाले एक नए शुभ अवसर को खो देता है। प्रातःकाल उठने के लिए हमें वेद मंत्र जैसी आश्चर्यचकित चेतावनी देता है। ऋग्वेद में भी कहा गया है कि हे मनुष्यों, उठो, जागो और हमारे लिए जीवन प्राण शक्ति जो उदय उसके लिए अंधकार को मिटाओ। कि इसमें अगर इसी सही भावार्थ की बात करते हैं, वेद कहते हैं कि मनुष्य के लिए प्रातःकाल उषा की ज्योति उठने के लिए अंतिम चेतावनी है। वह मनुष्य को सावधान करती है कि हे मनुष्य उठ, यह जीवन शक्ति के संचय का समय है। प्राणायाम के द्वारा प्राणों का उदय संचार इसी समय किया जाता है। इस समय का भागता हुआ अंधकार हमें अंदर के अंधकार को मिटाने के लिए सचेत कर रहा है। यह प्रभात का प्रकाश सूर्य के आने की सूचना दे रहा है और हमें बार बार कह रहा है कि ए मनुष्य उठ, यह सोने का समय नहीं है। इस समय का जो सोना है अपने सर्वस्व का खोना है। यही तो समय है जागने वाले मनुष्य के अंदर उषा का प्रकाश और उदय होते हुए सूर्य की शक्तियाँ नव प्राण का संचार करके दिव्य ज्योति का उदय करती है और सोने वाले व्यक्ति के आरोग्य, स्वास्थ्य, बल, बुद्धि तेज और हर निर्बल और दरिद्र, निर्बुद्धि और अल्पायु बनाती है। ब्राह्मे मुहूर्त या निद्रा सा पुण्यक्षकारिणी। ब्रह्ममुहूर्त में सोना सब पुण्य अर्थात शुभ कार्यों का अक्षय, अक्षय मतलब नाश करने वाला होता है। ऐतरेय ब्राह्मण ग्रंथ में एक प्रश्न आया, किम पुण्यम ब्रह्मचर्यम, अर्थात संसार में सब पुण्यों का पुण्य ब्रह्मचर्य है। ब्रह्मचर्य के प्रेमी की यदि आप परीक्षा करना चाहें तो आप प्रातःकाल जाकर देखें यह कि वह चार बजे पीछे कभी सोता हुआ नहीं मिलेगा। प्रातःकाल चार बजे के पीछे सोने वाला मनुष्य कभी ब्रह्मचारी नहीं रह सकता, क्योंकि स्वप्न दोष आदि रोग इस समय सोते रहने से जो मलमूत्र से मलाशय और मूत्राशय भरे हुए होते हैं, उनको वीर्यकोश पर दबाव पड़ता है और उसी समय उस व्यक्ति को स्वप्न दोष वगैरह होते हैं या फिर कहें उसी समय वीर्य नष्ट हो जाता है और गंदे स्वप्न भी चार बजे के पीछे ही आते हैं, जो स्वप्न दोष का कारण बनते हैं। किंतु प्रातःकाल चार बजे से पूर्व मनुष्य तभी उठ सकता है जब सायंकाल दस बजे से पूर्व सो जाए। इसलिए ब्रह्मचारी अथवा ब्रह्मचर्य प्रेमियों को दस बजे से पूर्व सोने का और चार बजे से पूर्व उठने का अभ्यास डालना चाहिए। प्राचीन काल में इस पवित्र देश में जितने भी पूज्य ऋषि महर्षि हुए हैं, वे सभी प्रातःकाल उठने वाले ही थे। इसमें तो किसको संदेह हो सकता है कि किंतु आधुनिक काल में भी संसार में जितने महापुरुष हुए हैं, जिस किसी ने देश, जाति, धर्म के लिए कोई भी सेवा का बड़ा कार्य किया है, वे सब प्रातःकाल में उठने वाले अभ्यासी थे। महर्षि दयानंद सहदेव बहुत प्रातः उठते थे। महात्मा गांधी जी को प्रातःकाल उठने का अभ्यास था। नेपोलियन आदि महापुरुष जो पश्चिम पश्चिम सभ्यता कहीं या फिर देशों में हुए हैं, वे भी सब प्रातःकाल उठने वाले संन्यासी थे। प्रातः उठने वाले महापुरुषों के नाम की सूची कुछ वर्ष पूर्व आंग्ल भाषा की प्रसिद्ध पत्रिका मॉडर्न रिव्यू में छपी थी। प्रातः उठने की बात छोटी सी दिखाई देती है, किंतु इसका महत्व और फल बड़ा भारी है। इसका अभ्यास पर्याप्त परिश्रम के पीछे पक्का होता है। सदैव निरंतर नियम से प्रातः उठने वाले व्यक्ति बहुत थोड़ी संख्या में पाए जाते हैं, किंतु महापुरुष बनने वाले ऐसे ही व्यक्ति होते हैं। जैसे वृक्ष और भवन मतलब मकान की जड़ और नींव भूमि पर छुपी रहती है, साधारणतया देखने वाले को कोई महत्व नहीं प्रतीत होता, किंतु मूल के प्रभाव या मूल के अभाव में वृक्ष और नींव बुनियाद के बिना भवन टिक नहीं सकते। इसी प्रकार प्रातः उठने का गुण बहुत छोटा सा दिखाई देता है, किंतु यह अपने धारण करने वाले जीवन को ऊंच, पवित्र और महान बना देता है। इतने पर ऐसे भारी लाभप्रद गुण को कोई धारण न करे तो उससे बढ़कर अभागा और कौन हो सकता है। अंतिम कुछ लाइनें दोस्तों, इनको जरूर सुने। इस महत्व को प्रकट करने वाली महर्षि दयानंद जी की जीवन की एक घटना आती है। घटना इस प्रकार है। एक दिन एक पादरी और एक मिशनरी महिला महाराज से मिलने आई। उनसे महाराज ने कहा कि धन की अधिकता जाति की सर्वोन्नति का कारण हुआ करती है। जैसे कि वह जाति का या फिर कहें सर्वपतन का कारण हुई और उदाहरणता रूप से कहा कि इसी कारण से अंग्रेज़ों की दिनचर्या बिगड़ती जाती है। पहले हम सूर्योदय से पूर्व भ्रमण करने जाया करते थे तो बहुत से अंग्रेज स्त्री पुरुषों को वायु सेवन करते देखते थे, परंतु अब वह बहुत दिन गए उठते हैं।
बहुत दिन गए मतलब देर से, इसलिए अब उनका राज्य नहीं रहेगा। प्रातःकाल न उठने वाले मनुष्य स्वास्थ्य, आयु, बल, ब्रह्मचर्य, राजकाज सब कुछ खो बैठता है। अंततः प्रत्येक ब्रह्मचारी प्रेमी तथा उन्नति चाहने वाले स्त्री पुरुष को प्रातःकाल ब्रह्ममुहूर्त में उठना चाहिए। दोस्तों, अगली वीडियो में बात करें जो ब्रह्मचर्य के साधन में दूसरा साधन है चक्षु स्नान, उषापान और शौच आदि। आज हम अपने पढ़ा है जो प्रातः जागरण है, इसके बारे में ब्रह्मचर्य पहला साधन। इस सीरीज में हम ब्रह्मचर्य साधन पुस्तक के जो ग्यारह ग्यारह साधन उन पर बात करेंगे। ठीक है दोस्तों, फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक जय हिंद, जय भारत।